Hello everyone, welcome to simplified explanation. आज हम बात करेंगे pattern recognition receptors के बारे में। तो pattern recognition receptors या फिर PRR, ये ऐसे रिसेप्टर्स हैं, नाम से ही पता चल रहा है कि वो रिसेप्टर्स जो किसी पैटर्न को रिकग्नाइज करते हैं, दे रिकग्नाइज सम पैटर्न। अब किस टाइप के पैटर्न को रिकग्नाइज करेंगे? ये किसी कंजर्व्ड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर या पैटर्न को रिकग्नाइज करेंगे, जो कि कहाँ प्रेजेंट होगा, जो कि एसोसिएटेड रहेगा विद the pathogen के साथ में, यानी कि वो स्ट्रक्चर या पैटर्न जो कि प्रेजेंट है इन the pathogen, उसको, उसे हम पैथोजन एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न कहते हैं। इन शॉर्ट हम इसको PAMPS या फिर M A microbial associated molecular pattern या फिर DAMPS damage associated molecular pattern कहते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो पैटर्न्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं किसी पैथोजन में, और उस पैटर्न को रिकग्नाइज करने वाले रिसेप्टर्स को pattern recognition receptors कहते हैं। तो ये जो PAMP, MAMP, DAMP, ये सारे जो पैटर्न्स होते हैं ये पैथोजन में प्रेजेंट होंगे, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, वायरस, फंजाई, पैरासाइट, इन सारे में प्रेजेंट होता है। अब जो P A, P R R pattern recognition receptors कहाँ प्रेजेंट रहेंगे? ये इनेट इम्यून सेल्स में प्रेजेंट होते हैं, इनेट इम्यून सेल्स पर। अब ये इनेट इम्यून सेल्स पर प्रेजेंट है। फॉर सपोज एक इम्यून सेल है, इनेट इम्यून सेल, एंड यहाँ पे जो रिसेप्टर प्रेजेंट है वो PRR है, और जो ये रिकग्नाइज कर रहा है किसी पैटर्न को जो कि एक माइक्रोब में प्रेजेंट है, उसको, उस पैटर्न को PAMP कहते हैं, PAMP। तो How these innate immune, जो इन जो इनेट इम्यून सेल्स होते हैं या PRR होते हैं, सपोज ये PRR है और ये PAMP के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, so how do they understand कि ये एक नॉन सेल्फ है, ये एक नॉन सेल्फ सेल है, क्योंकि PAMP जो रहता है ये बहुत ही स्पेसिफिक होता है, स्पेसिफिकली प्रेजेंट होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म में। दूसरा ये होता है कि इस जो PAMP जो रहता है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है किसी भी माइक्रोब की वायबिलिटी के लिए, और इसीलिए these are less subjected to change, ये ज़्यादा चेंजेस नहीं शो करते, और अगर ये चेंजेस शो नहीं करेंगे तो कंजर्व्ड रहेंगे। इसका मतलब PRR को उतना डिफ़िकल्टी नहीं होगा to recognise the PAMP। अब ये जो है, अ, PRR, ये जो मैंने बताया कि ये एक इनेट इम्यून सेल का पार्ट, इनेट इम्यून सिस्टम का पार्ट है। तो इनेट इम्यून सिस्टम ही का ही क्यों पार्ट है? क्योंकि जो PRR होता है ये, ये इमर्ज हुए हैं prior to the, they emerged phylogenetically prior to the appearance of adaptive immune system, मतलब कि emerged phylogenetically prior to adaptive system. कहने का मतलब ये कि ये एडेप्टिव सिस्टम से पहले ही आ चुके थे, इसीलिए ये PRR जो है ये इनेट इम्यून सिस्टम के पार्ट है। तो फिर अगर ये इनेट इम्यून सिस्टम के पार्ट है तो फिर ये उस सेल्स में कहाँ प्रेजेंट होते हैं? So what is their location of PRR? So PRR जो रहता है वो सबसे पहले तो किसी भी सेल्यूलर या फिर एंडोसोमल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है, एंडोसोमल मेम्ब्रेन। सेकेंडली ये साइटोजोल में प्रेजेंट हो सकता है, और या फिर ये सेक्रेटेड फॉर्म में भी प्रेजेंट होता है इन द ब्लड स्ट्रीम में या इंटरस्टिशियल फ्लूइड में। तो अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें pattern recognition receptor को, तो हम कैसे डिफाइन करेंगे? Pattern recognition receptor PRRs are a class of germline receptor. यहाँ पे इसे जर्मलाइन क्यों बोला गया?
जर्म लाइन इसीलिए बोला गया क्योंकि इसके जो जीन्स है वो प्रेजेंट है in the germ line of the organism. Germ line में इसके जीन्स प्रेजेंट होते हैं। अब इसलिए ये PRR बहुत ही यूनिक है, क्योंकि अगर हम एडेप्टिव इम्यून सिस्टम में देखें उसके रिसेप्टर्स, उसके, अ, एडेप्टिव इम्यून सिस्टम के जो सेल्स हैं उनके जो रिसेप्टर्स हैं, जैसे कि टी सेल रिसेप्टर हो गया या फिर एंटीबॉडीज़ हो गए, तो इसके जो जीन्स है, इसके रिसेप्टर्स के जो जीन है वो जर्म लाइन में प्रेजेंट नहीं है, जबकि इसके जो जीन्स है वो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन से फॉर्म होते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन से फॉर्म होते हैं। और इसीलिए PRR जो है ये बहुत ही यूनिक है, क्योंकि इसके जो जीन्स है, इसके जो रिसेप्टर के जीन है वो जर्म लाइन में प्रेजेंट होता है। तो that's why they are a class of germ line receptors that can directly recognize the specific molecular structures associated with the pathogen, जिसको हम पैथोजन एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न्स बोलते हैं। तो नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसे पैटर्न्स जो पैथोजन के साथ एसोसिएटेड होते हैं और उसको रिकग्नाइज करने के लिए जो रिसेप्टर्स इम्यून सेल्स में प्रेजेंट होता है उसको हम pattern recognition receptor कहते हैं। सो नेक्स्ट हम बात करते हैं फंक्शन की। तो जैसे कि मैंने बताया कि ये एक इम्यून सेल है और यहाँ पे एक PRR होगा जो कि उसको रिकग्नाइज करेगा रिसेप्टर, ये रिकग्नाइज करेगा PAMP को जो कि प्रेजेंट है इन द माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो अगर एक PRR है, it's a receptor जो कि कहाँ प्रेजेंट है, इम्यून सेल में प्रेजेंट है, और ये किसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है, PAMP के साथ में, जो कि किसी पैथोजन या माइक्रोब में प्रेजेंट है। तो जैसे ये इंटरेक्ट करते हैं तो ये एक्टिवेट करते हैं downstream signalling pathway, activate downstream signalling pathway. अब इसके रिस्पॉन्सेज अलग-अलग हो सकते हैं, जैसे कि प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स, प्रोटेक्टिव या फिर पैथोलॉजिकल इम्यून रिस्पॉन्स। सेकेंडली जो ये रिस्पॉन्ड दिखाते हैं वो एक्टिवेट करते हैं माइक्रोबिसिडल और प्रो इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्सेस।
और they can do the chemoattraction, chemoattraction of innate and adaptive cells, adaptive immune cells, or they can do is help in the phagocytosis. So these are the function कि कैसे एक PRR जब एक PAMP के साथ में इंटरैक्ट करता है तो किस किस टाइप के फंक्शंस को प्रमोट करता है। अब PRR pattern recognition receptors उसके लोकेशन वाइज कि, कि, कि ये जो रिसेप्टर्स है कहाँ प्रेजेंट है उसके बेसिस पर हम इसको टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला मेम्ब्रेन बाउंड PRR, सेकेंड होता है साइटोप्लाज्मिक PRR। तो मेम्ब्रेन बाउंड PRR टू टाइप में क्लासीफाई किया जाता है, again toll like receptor and C type lectin receptor. And cytoplasmic PRR जो रहते हैं they are NOD like receptors and R I G like receptors. तो सबसे पहले हम इसके स्ट्रक्चर्स समझ लेते हैं। तो पहला जो स्ट्रक्चर है वो एक TLR का है। TLR जो है यहाँ पे हम एग्जांपल TLR3 का देख रहे हैं कि जैसे ही एक लिगैंड बाइंड होता है तो TLR का जो लिगैंड, TLR3 का जो लिगैंड है वो डबल स्ट्रैंडेड RNA है एंड जैसे ही वो इसके साथ इंटरेक्ट करता है तो वो एक डाइमर फॉर्म कर लेता है। So this is an diagram of TLR। और TLR और CLR ये दोनों ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन रिसेप्टर्स होते हैं। सेकेंड है CLR, C type lectin receptor. यहाँ पे जो डोमेन है वो कार्बोहाइड्रेट रिकग्निशन डोमेन रहेगा, trans membrane domain and cytoplasm domain. इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर्स के बारे में। तो साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर्स जो रहते हैं वो कौन-कौन से थे? NLR and RLR। NLR मतलब नॉड लाइक रिसेप्टर, तो इसमें नॉड वन होता है एंड नॉड टू। नॉड वन में अलग-अलग डो-, डोमेन्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं caspase activation and recruitment domain is present, nucleotide binding domain is present, leucine rich repeat domain is present. NOD two में एक और एक एक्स्ट्रा, अ, डोमेन प्रेजेंट है, सी कैस्पेस डोमेन। तो ये था न्यूक्लियोटाइड सॉरी NLR का स्ट्रक्चर एंड सेकेंड जो है वो RLR का।
इसमें भी वैसे ही है कि कैस्पेस डोमेन है, हेलिकेज डोमेन है एंड रिप्रेसर डोमेन है। तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर जो है अलग अलग, एक साइटोप्लाज्मिक का हमने देखा और एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन रिसेप्टर्स का देखा। अब हम चलते हैं इसको और थोड़ा सा डिटेल में देखने के लिए। ये डायग्राम मैंने यहाँ पे इसलिए डाला है कि हम जान सके कि कौन से मेम्ब्रेन्स कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं इन अ सेल। तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि जो सी एल आर है वो एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है, टी एल आर भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, और तो और ये एंडोसोम्स में भी प्रेजेंट है, एंडोसोम में भी प्रेजेंट है। एन एल आर अगर हम देखेंगे तो ये साइटोजोल में प्रेजेंट है और आर एल आर भी साइटोजोल में प्रेजेंट है। तो जस्ट एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है सी एल आर के बारे में, टी एल आर और N L R, R L R के बारे में। तो आ, ये जो है ये प्लाज C L R plasma membrane present होता है, ये रिकग्नाइज करता है ग्लाइकैंस को from the wall of the fungi और ये अलग अलग सिग्नलिंग पाथवेज को एक्टिवेट करता है। सेकेंड है, सेकेंड जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन रिसेप्टर है वो है टी एल आर। अगेन ये प्रेजेंट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड एंडोसोम्स में एंड ये अलग अलग सिग्नलिंग पाथवेज को एक्टिवेट करता है। नेक्स्ट है साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर्स जो कि नॉड वन, नॉड टू, ये बैक्टीरियल पेप्टिडोग्लाइकेन, ये सारे को रिकग्नाइज में हेल्प, रिकग्निशन में हेल्प करते हैं। Then comes R L R, ये भी साइटोप्लाज्मिक है जो कि वायरल आर एन ए को रिकग्नाइज करते हैं and they will produce interferon. So basically यहाँ पे सिर्फ यही जानना था कि ये लोकेशन वाइज कहाँ प्रेजेंट है और इसका कि, किस टाइप का सिग्नलिंग पाथवे एक्टिवेट होता है। नेक्स्ट है इसका क्लासिफिकेशन कि टी एल आर जो है वो कितने क्लासेस में और डिवाइडेड है। लाइक यहाँ पे हम देख सकते हैं पी आर आर के टाइप्स दे रखे हैं। ये prr कहाँ प्रेजेंट है, लोकलाइजेशन, ये किस लिगैंड के साथ बाइंड करते हैं, ये लिगैंड का ओरिजिन क्या है और फर्दर वो फंक्शन क्या परफॉर्म करता है। तो टी एल आर जैसे कि हम जानते हैं कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है और ये एंडोसोम्स में, एंडोसोमल मेम्ब्रेन में भी प्रेजेंट होता है। तो फर्स्ट है T L R one present in plasma membrane और ये ट्राई एसाइल लाइपोप्रोटीन को रिकग्नाइज करेगा जो कि बैक्टीरिया में प्रेजेंट होगा। इसका फंक्शन ये है कि ये सेक्रीट कराता है अलग-अलग साइटोकाइंस को। T L R two plasma membrane में प्रेजेंट है, लाइपोप्रोटीन को रिकग्नाइज करेगा, present in bacteria, virus and parasite, और ये अट्रैक्ट करता है फैगोसाइट्स, एक्टिवेट करेगा macrophage, dendritic cell, induce secretion of several cytokines.
Then T L R three ये एंडोलाइजोसोम में प्रेजेंट होता है, ये डबल स्ट्रैंडेड आर एन ए को रिकग्नाइज करेगा। अभी हमने इसका एक स्ट्रक्चर देखा था टी एल आर थ्री का, जहाँ पे वो डबल स्ट्रैंडेड आर एन ए के साथ बाइंड करके डाइमर फॉर्म करता है। जो डबल स्ट्रैंडेड आर एन ए जो कि प्रेजेंट होगा वायरस में, induces the production of interferon. Then comes T L R four. T L R four plasma membrane present होगा, एल पी एस को रिकग्नाइज करता है, bacteria of, bacteria and viruses, attract the phagocytes, activate macrophage, dendritic cells, induces the secretion of several cytokines. Same, uh, mechanism of activation. Then T L R five, again it's present in plasma membrane, ये फ्लैजेलिन को रिकग्नाइज करेगा of the bacteria, same attract करेगा फैगोसाइट को और मैक्रोफेजेस को एक्टिवेट करेगा। T L R six plasma membrane present होता है, डाइएसाइल लाइपोप्रोटीन को रिकग्नाइज करेगा और bacteria and virus, induce the secretion of several cytokines. T L R seven endolysosome single strand R N A को रिकग्नाइज, सेवन जो है वो सिंगल स्ट्रैंड आर एन ए को रिकग्नाइज करता है, थ्री जो है वो डबल स्ट्रैंड आर एन ए को रिकग्नाइज करता है। तो सिंगल स्ट्रैंड आर एन ए किसका, वायरसेस का, बैक्टीरिया का, सेम टाइप वन इंटरफेरॉन को एक्टिवेशन करना। Then comes T L R nine endolysosome में प्रेजेंट होता है, C P G D N A को रिकग्नाइज करना, वायरस, बैक्टीरिया एंड प्रोटोजोआ को। Then T L R ten endolysosome, और इसके लिगैंड, फंक्शन और ओरिजिन सारा कुछ अननोन है। Then T L R eleven ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है, प्रोफिलिन लाइक मॉलिक्यूल को रिकग्नाइज करेगा of the protozoa and activation of T N F, I L twelve and I F N secretion. So ये पूरा जो है ये टी एल आर के बारे में था कि इसकी क्लासिफिकेशन कैसे है और ये किस लिगैंड को एक्टिवेट करता है, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। It is asked in most of the exams, तो ये जो टेबल है ये इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है C L R. Again C L R एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन रिसेप्टर होता है, तो ऑब्वियसली ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में ही प्रेजेंट होगा और ये फंगाई को ही, जो इसका जो लिगैंड जो रहेगा फंगाई से ही रिलेटेड होगा। तो mostly D dectin one, sorry it's dectin two, dectin one will recognize beta glucan of fungi and trigger phagocytic uptake of fungal cells, production of R O S. Second ये है dectin two, same it will be also recognizing beta glucan of the fungi, production of pro-inflammatory cytokines. And third is M I N C L E, um, S A P one thirty of the fungi, expression of T N F and I L. Next है आर एल आर, तो ये एक साइटोप्लाज्मिक और साइटोजोलिक रिसेप्टर है।
तो ये साइटोजोलिक है, मतलब साइटोप्लाज्म में तो प्रेजेंट होगा ही, एंड ये वायरसेस को ही रिकग्नाइज करते हैं। सो आफ्टर इसका जो फंक्शन यही होगा कि इंटरफेरॉन को इंड्यूस करना, उसके एक्सप्रेशन को, induce expression of interferon. So R I G one present in the cytoplasm, इसका लिगैंड जो है ये short double stranded R N A, जो कि R N A D N A viruses का होगा, and it will induce production of interferon. M D A five again present in cytoplasm, long double stranded R N A of the viruses, induce the expression of interferon. L G P two, it's present in cytoplasm, unknown है इसका लिगैंड, और ये वायरसेस को रिकग्नाइज करता है। नेक्स्ट है एन एल आर, अगेन ये एक साइटोप्लाज्मिक, साइटोप्लाज्मिक रिसेप्टर है, साइटोजोलिक रिसेप्टर है। तो इसमें नॉड वन और नॉड टू है, ये प्रेजेंट होता है दोनों ही साइटोप्लाज्म में। नॉड वन जो रहता है वो आई ई डी ए पी को रिकग्नाइज करेगा in the bacteria, secretion of pro inflammatory cytokines and chemokines, जबकि नॉड टू एम डी पी को रिकग्नाइज करेगा बैक्टीरिया को, and same method secretion of pro inflammatory cytokines and chemokines. तो यहाँ पे हम लोगों ने यही देखा कि P R R, P R R क्या होता है, उसके जो, अ, पैटर्न्स जो होते हैं वो किस पैटर्न्स को रिकग्नाइज करता है, like P A M P, D A M P, M A M P. फिर ये कैसे डिस्टिंग्विश कर रहा है सेल्फ और नॉन सेल्फ को, ये इनेट सिस्टम का पार्ट होता है और ये कहाँ पे लोकेटेड होता है वो भी हम लोगों ने देखा, इसके फंक्शंस क्या होते हैं और इसके बहुत सारे सब फैमिलीज़ के भी फंक्शंस को, अ, अच्छा से एनालाइज किया। So hope it helped you all. Thank you.